नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से SSG GURUKUL पर। तो उत्तर प्रदेश ग्राम विकास अधिकारी के जो उन्नीस सौ तिरपन पद आपके 2018 में निकले थे, उसी की पुनर्परीक्षा आपकी जून में प्रस्तावित की जा रही है। लगभग तीन परीक्षाएं आपकी निर्धारित की गई हैं, मतलब तीन तिथियां आपकी निर्धारित की गई हैं जिसमें से आपको परीक्षा देने का मौका मिलेगा। और यहाँ पर सभी लोगों को परीक्षा में बैठने का मौका मिलेगा। जो चौदह लाख लोगों ने फॉर्म भरा था उन सभी लोगों को, ना कि सिर्फ नौ लाख लोगों को जिन्होंने परीक्षा दी थी अभी जिनका एडमिट कार्ड जारी किया गया था। तो जिनका भी एडमिट कार्ड जारी किया गया था दो हज़ार अठारह के ग्राम विकास अधिकारी वाली परीक्षा में, उन सभी को परीक्षा देने का मौका मिलेगा। यहाँ पर सभी विद्यार्थी परेशान है, सर मेरे पास ट्रिपल सी अब आया है या ट्रिपल सी मेरे पास नहीं था, कब का ट्रिपल सी चाहिए, समकक्ष में क्या है, किसके लिए एलिजिबल है। यहाँ पर मैं आपको सारी बात बताऊंगा, है ना, कि जैसे ग्राम पंचायत अधिकारी, देखिएगा सबसे पहले मैं बता देता हूं आपको कि जो वीडियो की वैकेंसी निकली है इसमें तीन वैकेंसियां शामिल हैं। एक आपकी ग्राम पंचायत अधिकारी की शामिल है, एक आपकी ग्राम विकास अधिकारी की शामिल है और एक आपकी समाज कल्याण पर्यवेक्षक की शामिल है। कुल उन्नीस सौ तिरपन पदों पर वैकेंसी निकली थी और चौदह लाख लोगों ने फॉर्म भरे थे। यहाँ पर हम ट्रिपल सी और ओ लेवल से संबंधित सारे प्रश्नों को समाधान करेंगे आपकी समस्या का। और संभवतः मैंने आपको पहले भी वीडियो बनाया था और वही वीडियो में कुछ चीज़ें बस ऐड करके आपको मैं आगे बढ़ाऊंगा, तो सारे डाउट आप क्लियर कर लेंगे। फिर आपको व्हाट्सअप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हम लोगों के स्टाफ को कि सर ये देखिए मेरे पास ट्रिपल सी सर्टिफिकेट इस दिन का है तो क्या होगा क्या नहीं होगा, वो सारी चीज़ें। हाँ, सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ट्रिपल सी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, है ना, तो आप देखेंगे सर्टिफिकेट के नीचे, सर्टिफिकेट के नीचे जो डेट लिखी रहती है वो डेट क्या होनी चाहिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले पद डिसाइड कर लेते हैं। ग्राम पंचायत अधिकारी के इसमें पंद्रह सौ सत्ताईस पद हैं सबसे ज़्यादा, ग्राम विकास अधिकारी के तीन सौ बासठ पद हैं और समाज कल्याण पर्यवेक्षक के सिर्फ चौंसठ पद हैं। अब जो ट्रिपल सी सर्टिफिकेट मांगा गया है वो सिर्फ अगर इस परीक्षा के लिए देखा जाए तो ट्रिपल सी सर्टिफिकेट जो नीलिट से सर्टिफिकेट चाहिए ट्रिपल सी का, केवल केवल नीलिट से ही ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट चाहिए, वो पोस्ट है आपकी ग्राम पंचायत अधिकारी। बाकी ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक में आपके पास ट्रिपल सी है। यदि ट्रिपल सी नहीं है तो ट्रिपल सी के समकक्ष कुछ होगा तो भी काम हो जाएगा, है ना। यानी कि अगर आप ग्राम पंचायत अधिकारी वाली पोस्ट के लिए अप्लाई किए हुए हैं या ग्राम पंचायत अधिकारी बनना चाहते हैं तो आपके पास नीलिट से ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना जरूरी है, उसमें समकक्ष नहीं चलेगा। ये बात समझ में आ गई, उसमें समकक्ष नहीं चलेगा। आगे बढ़ते हैं, यानी कि इसमें ट्रिपल सी जरूरी है, इसमें ट्रिपल सी हमारे पास होना जरूरी, ट्रिपल सी होना क्या है, जरूरी है। ये बात समझ में आ रही है, इसमें समकक्ष जैसा कुछ भी नहीं चलेगा। अब ट्रिपल सी की डेट क्या होनी चाहिए, जैसे ये ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होता है तो यहाँ पे लास्ट में नीचे डेट लिखी रहती है, यहाँ पे दो तीन बातें और भी हैं, जैसे कि किसी ने बताया होगा आपको कि आपके फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले आपका ट्रिपल सी सर्टिफिकेट है ना, रिजल्ट जारी हो चुका हो। रिजल्ट जारी होने वाली बात नहीं है, जो सर्टिफिकेट जारी होगा उसमें से जो नीचे डेट लिखी रहेगी, जो सर्टिफिकेट आपको इशू होगा उसके नीचे जो डेट लिखी रहेगी वही आपकी मान्य होगी। तो ट्रिपल सी की अंतिम जो डेट होनी चाहिए, अगर आपका ट्रिपल सी है है ना, तो इन तीनों के लिए बता रहा हूं, सबके लिए, है ना, आपकी डेट में 29 जून 2018 लिखा होना चाहिए। 29 जून 2018 के पहले आपका ये सर्टिफिकेट जारी हो गया हो। अगर आपका ये सर्टिफिकेट 29 जून 2018 के पहले जारी नहीं हुआ है तो फिर हम लोग बात करते हैं समकक्ष की, यानी कि अब अगर आपको 29 जून 2018 के पहले का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप ग्राम पंचायत अधिकारी के लिए फिर एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। लेकिन आप अपने आप को डिमोटिवेट मत कीजिए, हो सकता है कि अभी कुछ नियमावली नहीं आ जाए, हो सकता है कि नियमावली कुछ नहीं आ जाए। अभी जो नियमावली है वो मैं आपको बता रहा हूं, अभी जो चल रही है बातें वो बता रहा हूं, ठीक है। यही होगा, जून में परीक्षा होगी, क्योंकि वही नोटिफिकेशन पूरा फॉलो किया जाएगा, वही परीक्षा का ट्रेंड भी फॉलो किया जाएगा। लेकिन वीडियो री एग्जाम में, है ना, वीडियो एग्जाम 2018 में जैसी रीजनिंग आई थी, मैथमेटिकल रीजनिंग, इस बार वैसी नहीं आएगी, है ना। इस बार का पेपर 2018 के मुकाबले बहुत कठिन नहीं रहेगा, आसान रहेगा। आपने ट्रिपल सी वो कंबाइंड टेक्निकल वाला एग्जाम देखा होगा, 2016 वाला जो था वो 2023 में हुआ था, बहुत आसान सा पेपर आया था, ठीक है। तो ये आपको बात समझ में आ गई। अब हो सकता है कि वो तो आगे उनके ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ 30 जून भी वो मान लें कि 30 जून, लेकिन 29 तक ही माना जाएगा, 29 तक आपका जारी हो गया हो। इसके बाद अब हम लोग बात करते हैं ट्रिपल सी के समकक्ष क्या है, ठीक है। तो ट्रिपल सी के समकक्ष ये है जिसने 6 महीने तक कंप्यूटर पढ़ा हो, जिसने लगभग छह, कम से कम 6 महीने तक कंप्यूटर पढ़ा हो, वो ट्रिपल सी के समकक्ष माना जाता है। आपका टेंथ या इंटर में, आपका हाई स्कूल और इंटर में यदि एक सब्जेक्ट कंप्यूटर के रूप में रहा है कभी, हाई स्कूल और इंटर में यदि आपका एक सब्जेक्ट कंप्यूटर के रूप में रहा है तो आप ट्रिपल सी के समकक्ष हो जाएंगे। बात समझ आ रही है? या फिर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में भी आपने यदि छह महीने तक कंप्यूटर पढ़ा है या एक सब्जेक्ट आपका कंप्यूटर रहा है तो भी आपका ट्रिपल सी के तहत माना जाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है ना। अगर ग्रेजुएशन छह महीने तक की बात बता रहा हूं, यदि ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में लगातार एक साल तक आपने कंप्यूटर पढ़ा है तो, तो आप ओ लेवल के भी समकक्ष हो जाएंगे। तो एक साल तक पढ़ा है तो ग्रेजुएशन में या पोस्ट ग्रेजुएशन में यदि आपने एक वर्ष तक कंप्यूटर पढ़ा है तो ओ लेवल के समकक्ष आप माने जाएंगे। यदि छह महीने तक कंप्यूटर पढ़ा है तो आप ट्रिपल सी के समकक्ष माने जाएंगे।
बात करते हैं बीटेक वालों की, बड़ा परेशान है। जितने भी बीटेक वाले बच्चे हैं, जितने भी बीटेक वाले बच्चे हैं वो किसी भी ट्रेड के हों, उनको कम से कम छह महीने तक तो कंप्यूटर पढ़ाया ही पढ़ाया जाता है। तो जितने भी बीटेक वाले बच्चे हैं, बीटेक जितने भी किया रखा है, बीटेक वाले अगर तुम हो तो आप वीडियो एग्जाम के लिए समकक्ष माने जाएंगे, ट्रिपल सी के समकक्ष माने जाएंगे। ये बात समझ में आ रही है? अरे हाँ कि ना? तो ट्रिपल सी के समकक्ष आपको माना जाएगा, तो जितने भी बीटेक वाले हैं उन सभी को ट्रिपल सी के समकक्ष माना जाएगा। बात समझ में आ रही है? सभी ट्रेड में कम से कम छह माह तक कंप्यूटर होता ही है, सभी वीडियो में योग्य है। इसके बाद अगली बात, यदि किसी भर्ती के विज्ञापन में समकक्ष लिखा है, ट्रिपल सी या उसके समकक्ष लिखा है, तभी ये समकक्ष वाली चीजें अप्लाई होंगी। यदि उसमें सिर्फ इतना लिखा है कि हमें नीलिट से ट्रिपल सी चाहिए और उसमें समकक्ष जैसी कोई चीज नहीं लिखी है, तो फिर उसमें ट्रिपल सी सर्टिफिकेट ही लगेगा नीलिट का। फिर ये बीटेक ईटेक वाला सब झाम आपका खत्म हो जाएगा, फिर ये समकक्ष काम नहीं करेगा। ठीक है, अगली बात, ये लिखा हुआ है यदि भर्ती में विज्ञापन में केवल नीलिट से ट्रिपल सी मांगा है तो फिर आपको ट्रिपल सी होना चाहिए। एग्जाम्पल क्या है? ग्राम पंचायत अधिकारी। ओ लेवल की बात करें, यदि लिखा हुआ है कि हमें डोएक से ही ओ लेवल चाहिए, बाकी कुछ नहीं चाहिए, समकक्ष वगैरह कुछ नहीं लिखा है, उसमें लिखा है यदि डोएक से ओ लेवल होना चाहिए तो फिर डोएक से ही आपके पास ओ लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए, फिर ओ लेवल के समकक्ष कुछ नहीं होगा। अब ओ लेवल के समकक्ष होता क्या है मैं आपको बता देता हूं। ओ लेवल के समकक्ष यदि आपने बीटेक किया है, किसमें? कंप्यूटर साइंस में किया है, यदि आपने बीटेक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में किया है, यदि आपने बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में किया है, तो आप ओ लेवल के समकक्ष हैं। यदि आपका ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में एक साल तक कंप्यूटर आपके पास सब्जेक्ट के रूप में रहा है तो भी आप ओ लेवल के समकक्ष हैं, या फिर कम से कम एक वर्ष का आपके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा है तो भी आप ओ लेवल के समकक्ष हैं। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट तक आपका रिजल्ट या सर्टिफिकेट जारी हो जाना चाहिए। ईडब्ल्यूएस फॉर्म के बारे में बता देता है, अगर आपके पास ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे हैं, यदि उनके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है तो वो सर्टिफिकेट फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले जारी हो चुका होना चाहिए, लेकिन फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले जारी हो चुका होना चाहिए, लेकिन एक अप्रैल के बाद का होना चाहिए, यानी कि एक अप्रैल और फॉर्म भरने की लास्ट डेट्स के बीच का होना चाहिए ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, याद रखिएगा। तो ईडब्ल्यूएस फॉर्म भरने की अंतिम तिथि से पहले का होना चाहिए, लिखा हुआ है यहाँ पे सब। अब I wish आपको सारी बातें समझ में आ गई, आपके सारे डाउट दूर हो गए हैं मुझे लगता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट, यदि आपको UPSSSC में कोई दिक्कत हो रही है या फिर उसके एग्जाम में कोई दिक्कत, यदि आप UPSSSC में कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप SSG GURUKUL के आ, उसमें जाएंगे प्लेलिस्ट में यूट्यूब के, वहां पर मैंने बहुत सारी प्लेलिस्ट बना रखी है। हिंदी की प्रीवियस ईयर की पेपर की प्लेलिस्ट, जीके जीएस की प्रीवियस ईयर की पेपर की प्लेलिस्ट, वीडियो री एग्जाम की प्लेलिस्ट, वीडियो के जितने पेपर हुए उनकी प्लेलिस्ट, रीजनिंग की प्लेलिस्ट, है ना, सबकी प्लेलिस्ट बना रखी है। कल मैंने पत्र लेखन भी उनको पढ़ाया था।
ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर के पेपर है, यानी यूपी ट्रिपल एस ने जो चौरासी पेपर कराए हैं उन चौरासी पेपर को मैंने सॉल्व कराया है, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है और व्याख्यात्मक हल दिया है। तो वहां से आपका हंड्रेड परसेंट पेपर निकल जाएगा, आपको एक आइडिया लग जाएगा कैसा क्वेश्चन बन सकता है। यदि आपको लगता है कि एक बार सिलेबस को अच्छे से पढ़ना चाहिए, पूरी थ्योरी हमको पढ़नी चाहिए और थ्योरी पढ़ने के बाद हमको प्रैक्टिस करनी चाहिए, प्रीवियस ईयर के पेपर लगाने चाहिए, तो मैं आपको बता देता हूँ, ये है आपका वीडियो कोर्स का जो दो हज़ार अठारह में होने वाला है, दो हज़ार तेईस में होने वाला है, अठारह और तेईस का दोनों का। यहाँ पर आपको ये नौ सौ निन्यानवे रुपये लिखा हुआ है, ये अभी सिर्फ आपको मिल जाएगा आधे पे, क्योंकि अभी डेट फिक्स नहीं हुई है। जैसे डेट फिक्स हो जाएगी फिर इसको मैं काट के वापस ट्रिपल नाइन कर दूंगा। तो अभी इसकी फीस मात्र और मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये कर दी है। ये आपका पूरा पेड कोर्स होगा, इसमें आपको एक पूरी तरीके सारे वीडियो एक साथ मिल जाएंगे और टिल एग्जाम तक इसकी वैलिडिटी होगी जब तक आपका पेपर नहीं हो जाता। तो SSG GURUKUL का ऐप आप डाउनलोड कर लेंगे और इस वीडियो बैच को परचेस कर लेंगे। इसमें आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिल जाएंगे, आपको है ना, पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, लेकिन जो नोट्स आपको मिलेंगे वो डाउनलोडेबल नहीं होंगे। जो डाउनलोडेबल होंगे वो आपके पीडीएफ वाले बुक नोट्स होंगे जो डाउनलोड भी कर सकते हैं, और जो प्रीवियस ईयर के पेपर होंगे, मॉक टेस्ट होंगे या प्रैक्टिस सेट होंगे, वो आपके डाउनलोडेबल नहीं होंगे। उसको आप फ़ोन में जब तक आपका पेपर नहीं हो जाता तब तक आप उसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, जो करना चाहें वो करें, है ना, लेकिन डाउनलोड नहीं हो पाएगा, याद रखिएगा। वो फॉर सिक्योरिटी पर्पस है, याद रखना है आपको। यदि आपको नोट्स बना, वैसे भी आपको जो नोट्स होंगे वो दिए जाएंगे, वो प्रिंटेड जो नोट्स होते हैं बुक वाले वो तो आपको दिए जाएंगे, वो डाउनलोड हो जाएंगे। क्योंकि आजकल देख रहे हैं मार्केट कितना खराब हो चुका है, इधर के नोट्स उधर बेचे जा रहे हैं, उधर के नोट्स इधर बेचे जा रहे हैं, तो इसलिए हम लोगों ने ये सब बंद कर दिया है। बहुत मुश्किल से लिखवाओ, ऊपर से लोग ऐसा काम करते हैं। तो विश आई विश कि मैं आपको सारी जानकारी अच्छे से दे पाया हूँ कि आपकी समकक्ष क्या है, ट्रिपल सी क्या है और किसमें क्या क्या आपने अप्लाई किया है। तो आज के लिए फिर इतना काफ़ी है, बाकी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, फिर उसको भी मैं जब ज़्यादा कमेंट ज़्यादा क्वेरी आ जाएंगे तो फिर इसका भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। Thank you very much. स्वस्थ रहें, मस्त रहें और रात वाली क्लास में जरूर जुड़ा करिए। आठ बजे क्लास चलती है, नौ बजे चलती है, साढ़े नौ बजे चलती है, तो रात में हम लोग की क्लास चलती है यूट्यूब पर, उसमें जरूर जुड़ेंगे। धन्यवाद।